जैसे विजय दश्मी के दिन समर्पित की गई शमी का एक पत्ता महा देव को अगर एक शमी का पत्ता विजय दश्मी के दिन समर्पित कर दिया तो जिन्दगी में कभी बेभव और धन की कमी नहीं आती उसी तरह इस हड़ाय को शिवतत्व में समाहित करकर रखना कि शमी का पत्र है एक पत्ते में चौधा करोड सोने की मुद्रा का फल होता है चौधा करोड सोने की मुद्रा का फल एक शमी के पत्ते में होता है तुरंत वर्तंतु महारिशी ने शंकर की अराधना करकर शिवजी से हाथ जोड़कर प्राथना करी बाबा प्रगठो देव अधिद्यम महादेव प्रगठो कर करते हैं वर्तंतु मांगो तुम्हें क्या चा दून होने पर जो विजे दश्मी आए उस दश्मी के दिन जो एक शमी का पत्र भूल वश्वी महादेव को समर्पित कर दे उसकी जिंदे मिकी में कभी संपधा की कमी ना आए एक समी का पत्र एक समी का पत्ता चौधा करोड सोने की मुद्रा से प्रबल हो जाता है एक शमी पत्र में वो फल है और केवल यही नहीं शमी के ब्रक्ष के नीचे बेलपत्री के ब्रक्ष के नीचे अगर भूल से भी बच्चा, बुढ़ा, कोई व्यक्थी एक पार्थिव शिवलिंग का निर्मान कर लेता है भूल वश्वी उसके जल समर्पित कर देता है भूल वश्वी उसके भाव से पुष्प या शमी पत्र या बेलपत्र भी चड़ा देता है तो वो इस संसार में कहीं ना कहीं सुख भोगता ही है उसके जीवन में दुख ही है शमी पत्र की मूलता कर देता है वर्तन तुने एक शमी पत्र से जीवन का एक आनंद बता दिया आप भी प्रियास करो विजय दश्मी के दिन एक शमी पत्र बाबा देवा दिदे महादेव को समर्पित करें भगवान संकर को शमी पत्र बेल पत्र सुख देने वाने एक बात बहुत अच्छे से अपने अंदर उतार कर रखिएगा शरत पूर्णिमा से लेकर कार्तिक की जो पूर्णिमा आए उस बीच में कार्तिक महिने की जब शिवरत्री आए या प्रदूश ब्रत आए थोड़ा ध्यान देना ये उन लोगों के लिए है जो एक रुपे कमाते हैं सवाया खर्च होता है घर में जिनके संपदा जुड़ती नहीं बेमारियों में पैसा जादा जाता हो या कहीं न कहीं तकलीफ है अपनी जिंदगी में आती उसके लिए शिवराधना कार्तिक महिने की थोड़ा ध्यान से शिर्वन करें वैसे तो कार्तिक महिने में जो तीन नवंबर से नो नवंबर तक ब्रज की भूमी में कोसी कला में जो शिव महापुराण की कथा है दो बजे से पांच बजे तक उसमें हम वर्णन करेंगे ही गोपेश्वर गोपी शिव महापुराण की कथा में फिर भी कार्तिक के महिने में पूर्णिमा से पूर्णिमा के बीच में जो सोंबार पड़े परदोश पड़े शिवरात्री पड़े प्रयास करना अगर बहुत कश्ट की जिन्दगी चल रही हो तो शिवरात्री प्रदोश और जितने सोंबार पड़ रहे हो कार्तिक में चार पाँच जो सोंबार पड़े उसमें एक बेल पत्र आशोक सुंदरी वाली जगापर और शमी पत्र देवदिद्य महादेव के उपर यह दो जगह आवश्य चड़ा एक महिने में जितने सोंबार पड़ जाएं और प्रदोश पड़े और मासिक शिवरात्री पड़े उसमें अवश्य चड़ाएं बेल पत्र कहां चड़ाना है जम के बोलो जरा आशोक सुंदरी की जगापर और शमी पत्र कहां चड़ाना है देव अधिदेव महादेव के उपर हिए एक बार चड़ा कर देखो में आपके जीवन का जो आनंद है कि जा अपने हेड़ाई की कामनाएं अपने वर्दाए के भाव हैं कार्तिक गर्थ का बहिनाय भगवान कार्तिके जीके लिए मूल कर शॏ मिस्सड़ानद कार्तिके जी ने जब तार्क का संघार कि आर तारकासुर को जब मार दिया था तो 33 कोटी देवताओं ने शडानन कार्थिके जी को बर प्रदान किया कार्थिके जी को बर राप्तु गोट तो लच्छमी जी ने और भगवान नरयन ने शडानन कार्थिके जी से कहा है यह इसकंदेव एक आर्थिके कार्थिक के महिने में जो दीपदान करता है उसके घर में कभी संपदा की कमी नहीं आती है कार्थिक महिने के दीपदान की महत्वता जेसे ही लच्छमी और नरहेन ने कही तब ब्रह्मा देव प्रगट हुए और देव अधिद्य महादेव प्रगट हुए माँ पार्वती के साथ में और ब्रह्मा जी प्रगट हुए माँ ब्रह्मानी के साथ में उन्होंने बर प्रदान कर दिया शडाननकार्ति के धूलवश् अगर कोई बेल पत्तर और शमी पत्तर दोनों एक साथ आपकी बहन अशुक सुन्दरी और आपके पिता देव अधिदेव महादेव को शमी पत्तर जो समर्पित कर देगा शडानन कार्ति के इस कार्ति के महिने में देव अधिदेव महादेव करते हैं उसके यहां कुबेर का भंडार शिव भर देव कि एक शमी पत्र फिर समझेगा यह जो बेल पत्र है यह आप समर्पित करेंगे अशुक संदरी वाली जगापर कि कहां समर्पित करेंगे अशुक संदरी जगापर शमी पत्र आप समर्पित करेंगे देव दिदे महा देव के उपर बस इसमें एक चीछ का समर्ण अपने को करना है कि अब अपन अशोक सुंदरी की जगह पर बेलपत्र चड़ाएंगे तो ये डंडी का मुख्य है ये महादेव के जो ाली स्थान क्लिवाली जगह उसे ओर होगा कि शमीपत्र की जो डंडी का मुख्य इसी की और जिस और तुमने मैं बेलपत्र चढ़ाया है उसी और संधी पत्र की धंडी का मुख उसी और होगा है left जाहं पर आप एलपत्र की धंडी का भी हो अ चैनल को स्थाइब करें धन्यवाल कि गंडी का भी मुख उसी और होगा तो भी आसा देवांद्यमाहादेव भागवायन शंकर कैस Congress जगजन्नी जगदंबा शिरी ब्रह्मदेव ब्रह्मानी सडानद कार्थी